नमस्कार दोस्तों, पाथफाइंडर में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है डॉक्टर Mahipal Singh Rathore और आज इस lecture में मैं आपके साथ चर्चा करूंगा russia के ukraine पर किए गए हमले में लेटेस्ट अपडेट्स के बारे में। तो आज फाइनली european union के कई देशों ने ये आश्वासन दिया कि वो ukraine की मदद करेंगे। पिछले कई हफ्तों से EU Ukraine की मदद करने के लिए इतना तत्पर नजर नहीं आ रहा था, लेकिन आज Germany और फ्रांस और नेदरलैंड्स जैसे देशों ने यह अनाउंस किया कि वो ukraine की मदद हथियारों से करेंगे। Germany का अनाउंसमेंट बहुत ही मेजर था क्योंकि उसने 1000 एंटी टैंक वेपन्स और स्टिंजर मिसाइल्स को देने का वादा किया है। तो स्टिंजर मिसाइल्स रशियन टैंक्स के खिलाफ बहुत ज़्यादा इफेक्टिव होने वाली हैं and these are very advanced weaponry. और ये Germany के लिए एक बड़ा डिसीजन क्यों है ये भी मैं आपको बताऊंगा। तो Germany के चांसलर ओलाफ शोल्ज ने खुद ये जानकारी दी। पिछले कई सालों से european union चाह रहा था कि ukraine इनका सदस्य बने। EU का बॉर्डर आप देखेंगे तो ukraine और बेलारूस पर आकर समाप्त हो जाता है। तो केवल ये ही दो बड़े प्रोमिनेंट कंट्रीज हैं सोवियत, पूर्व सोवियत यूनियन वाले देशों में से जिन्होंने european union ज्वाइन नहीं किया था। तो ऐसे में EU के देशों पर कोई ऑब्लिगेशन नहीं है, कोई जरूरी नहीं है कि वो इसे हथियार सप्लाई करें या इसकी रक्षा के लिए आर्मी भेजें। लेकिन ये बात सभी यूरोपियन देशों को पता है कि आज अगर russia ukraine में पहुंचा है तो कल को पोलैंड, कल को Germany और अन्य देशों तक भी पहुंच सकता है। इस वक्त लड़ाई के क्या हालात हैं ये भी मैं आपको अपडेट कर देता हूं। तो ये तो आप सभी जान चुके होंगे अभी तक कि कीव शहर में russia की आर्मी लड़ रही है, लेकिन कीव के नागरिक और यूक्रेनियन आर्मी ने अभी तक शहर को अपने कंट्रोल में रख रखा है। आज यानी कि 27 फरवरी को दिन में जब ये lecture मैं रिकॉर्ड कर रहा था तो सबसे भीषण लड़ाई चल रही है ukraine के दूसरे सबसे बड़े शहर खार्किव में। सो खार्किव की लोकेशन आप यहां पर देख सकते हैं मैप में। तो यहां पर अभी सबसे जबरदस्त फाइटिंग चल रही है एज ऑफ 27 फरवरी आफ्टरनून। तो देखते हैं कि यहाँ आने वाले समय में क्या होता है। तो russia का जो ये आक्रमण है थोड़ा धीमा पड़ गया है। russia का टारगेट था कि ये पूरी टेरिटरी वो अपने कंट्रोल में ले लेता दो चार दिन में, लेकिन अभी ऐसा प्रतीत हो रहा है कि उन्हें शायद ये लड़ाई बहुत लंबे समय तक लड़नी पड़ेगी। इस पूरे युद्ध के बारे में आपको लगातार अपडेट्स चाहिए तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और मेरे लेक्चर्स के पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं आप इस टेलीग्राम चैनल से। All my lecture updates you can find on the Telegram channel as well. अगर आप मेरे स्पेशल क्लासेस को ज्वाइन करेंगे तो UPSC 2022 के लिए आपकी बहुत बेहतरीन तैयारी होगी। हिस्ट्री के एमसीक्यू सीरीज को हम कर रहे हैं, आज रात 8 बजे इस क्लास में जरूर जुड़िए। लिंक नीचे पहले कमेंट में आपको मिल जाएगा। Germany द्वारा लिया गया यह निर्णय कि ukraine को हम हथियार सप्लाई करेंगे ये काफी महत्वपूर्ण है, क्योंकि Germany का कानून है 1994 से कि वो किसी भी कॉन्फ्लिक्ट जोन में जहां पर लड़ाई चल रही है वहां पर हथियारों की सप्लाई नहीं करेंगे। तो उन्होंने अपने महत्वपूर्ण कानून में परिवर्तन किए हैं ukraine को वेपन सप्लाई करने के लिए। और ओलाफ शोल्ज का जो स्टेटमेंट आया है russia के खिलाफ वो भी बहुत ज्यादा क्रिटिसिज्म वाला है। इतना स्ट्रॉन्ग स्टेटमेंट और किसी राष्ट्रीय अध्यक्ष की तरफ से यूरोप में अभी तक नहीं देखा गया था। इन्होंने डायरेक्टली पुतिन को कॉल आउट किया है कि ये पुतिन की लड़ाई है, russia की लड़ाई नहीं, बल्कि व्लादिमीर पुतिन जो है उसकी एक तरह से लड़ाई है और इनोसेंट लोगों को मारा जा रहा है। तो जर्मन चांसलर ओलाफ शोल्ज ने अपना रुख स्पष्ट कर दिया है और क्योंकि germany nato का भी सदस्य है और नेदरलैंड्स और एस्टोनिया जैसे पड़ोसी देश ये भी nato के सदस्य हैं, तो इन सभी ने वादा किया है कि ये ukraine को हथियार सप्लाई करेंगे। नेदरलैंड्स ने कहा है कि वो 400 German made anti tank weapons को सप्लाई करेगा। एस्टोनिया ने कहा है कि वो अपनी पुरानी आर्टिलरी, सोवियत समय की जो आर्टिलरी है, वो इसी russia देश के खिलाफ लड़ने के लिए ukraine में भेजेगा। germany ने 14 आर्मर्ड व्हीकल्स का भी प्रॉमिस किया है और इनका स्टेटमेंट ये कहता है कि ये आर्मर्ड व्हीकल्स लोगों को, आर्मी के लोगों को बचाने के भी काम आएंगे और सिविलियंस को इवैक्यूएट करने के भी काम में आएंगे। और ये सभी व्हीकल्स या फिर जो यूक्रेनियन आर्मी के टैंक्स हैं उनको चालू रखने के लिए 10,000 टन फ्यूल की भी सप्लाई करी जाएगी वाया पोलैंड। germany का अगला बड़ा फैसला था सैनिक डिप्लॉय करने का। हालांकि ukraine में सेना नहीं भेजी जा रही है, लेकिन कुछ सैनिकों की यूनिट्स को पोलैंड में डिप्लॉय किया जाएगा। पोलैंड भी एक nato कंट्री है, तो germany ने यह बात साफ कर दी कि वो अपने ट्रूप्स को ईस्टर्न यूरोप में भेज रहा है। अब देखिए, germany से यहाँ पोलैंड जाएंगे और पोलैंड एक तरह से अब nato का बॉर्डर है, तो ukraine में अगर कभी सेना को डिप्लॉय करना है तो पोलैंड से तुरंत किया जा सकता है। So they are deploying more soldiers towards Poland और ये बहुत बड़ा निर्णय है। वैसे पूरा nato जो है वो एक इमरजेंसी डिप्लॉयमेंट कर रहा है कई हजार सैनिकों का, और ये nato के इतिहास में पहली बार हो रहा है। germany के रुख में एक और बहुत बड़ा बदलाव है स्विफ्ट रिस्ट्रिक्शंस को लेकर। स्विफ्ट क्या होता है, इस पर मैंने एक lecture बनाया है, आप उसे देख सकते हैं पाथफाइंडर चैनल पर। तो स्विफ्ट सैंक्शंस लगाने के फेवर में अभी तक germany नहीं था, इनफैक्ट germany के कारण ही ये सैंक्शंस नहीं लग रहे थे, लेकिन अब फाइनली germany ने कहा है कि टारगेटेड सैंक्शंस लगाएंगे, यानी कि कुछ बैंक्स पर, कुछ रशियन बैंक्स पर अब स्विफ्ट सैंक्शंस लगेंगे। अभी भी ये कह रहे हैं कि टारगेटेड और फंक्शनल रिस्ट्रिक्शन है ताकि जिन लोगों को हम सरकारी सरकारी पीएसयूज वगैरह को टारगेट करना चाहते हैं वो russia में केवल उनको वो अफेक्ट करे, आम जनता को, आम बिजनेसेस को अफेक्ट ना करे। तो देखना होगा कि ये सम रशियन बैंक्स के अंदर कौन कौन से बैंक शामिल हैं। वैसे मोस्ट प्रोबेबली जितने भी सरकारी बैंक्स हैं वो इसके दायरे में आने वाले हैं। germany अभी तक स्विफ्ट सैंक्शंस के खिलाफ क्यों था? क्योंकि वो russia पर गैस के लिए निर्भर है। आपने नॉर्ड स्ट्रीम टू पाइपलाइन का नाम जरूर सुना होगा। ये पाइपलाइन russia से germany गैस लाने के लिए ही बनाई जा रही थी। आप देख सकते हैं कि germany ऑलमोस्ट 50% गैस अपनी russia से खरीदता है, तो अगर स्विफ्ट सैंक्शंस लाए जाते हैं तो सबसे बड़ा प्रॉब्लम germany को ही आने वाला है। तो गैस की सप्लाई का पैसा नहीं दे पाएंगे, गैस की सप्लाई रोक देगा russia और germany के लोगों को ठंड में रहना पड़ेगा। germany के अलावा कई छोटे यूरोपियन देशों ने भी मदद का वादा किया है या फिर मदद स्टार्ट भी कर दी है। तो डच गवर्नमेंट ने कहा कि वो एंटी टैंक वेपन्स, रॉकेट्स और स्नाइपर राइफल्स तो ऑलरेडी ही सप्लाई कर रहा है और आने वाले कुछ ही दिनों में 200 स्टिंजर एंटी एयरक्राफ्ट मिसाइल्स भी प्रोवाइड करी जाएंगी। इसके अलावा नेदरलैंड्स और germany मिलकर Patriot air defence system provide करेंगे ukraine को। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि russia अपनी एयरफोर्स का बहुत अच्छा फायदा उठा रहा है इस पूरी लड़ाई में और रशियन जो बॉम्बिंग हो रही है उससे यूक्रेनियन शहरों को काफी नुकसान हो रहा है। तो ये जो पेट्रियट एयर डिफेंस सिस्टम है ये मिसाइल्स को या फिर एयरक्राफ्ट्स को नेस्तनाबूद कर सकता है। और ये Patriot air defence missile system US के द्वारा डेवलप किया गया है और अपने कुछ खास मित्र देशों को ये प्रोवाइड करता है, खास करके सऊदी अरेबिया और Germany, ये दो बड़े देश हैं जिनके पास ये पेट्रियट एयर डिफेंस, अ, सिस्टम्स हैं। इसराइल के पास भी है, लेकिन बहुत ही कम यूरोपियन कंट्रीज को ये प्रोवाइड किया गया है। So now Ukraine will also have the facility of this US made weapon. Belgium जैसा देश, ये भी मशीन गन फ्यूल प्रोवाइड करेगा। चेक रिपब्लिक ने भी pistols, assault rifles, machine guns provide करने का वादा किया है। फ्रांस ने ऑफिशियली कहा है कि हम हथियार मुहैया कराएंगे, लेकिन कौन से हथियार कराएंगे ये एज ऑफ राइट now जब ये lecture मैं रिकॉर्ड कर रहा था उस वक्त तक जानकारी फ्रांस की डिफेंस मिनिस्ट्री ने नहीं दी है। मोस्ट प्रोबेबली न्यूज रिपोर्ट्स यही कह रही हैं कि एंटी एयरक्राफ्ट वेपन्स ही देने की बात चल रही है, तो ukraine के साथ उनकी अभी बातचीत शायद जारी है। देखते हैं कि क्या फ्रांस देता है। अब एक और देश की बात करते हैं जो ukraine की मदद कर रहा है, स्लोवाकिया। आपको तो शायद स्लोवाकिया की लोकेशन भी नहीं पता होगी, तो यहां पर ध्यान से देख लीजिए कि ukraine का वेस्टर्न बॉर्डर टच होता है स्लोवाकिया से। तो काफी छोटा सा शांत सा देश है और इसने अपने द्वार खोल दिए हैं यूक्रेनियन लोगों के लिए। हजारों की संख्या में यूक्रेनियन रेफ्यूजीज स्लोवाकिया पहुंच रहे हैं और यू-, स्लोवाकिया की गवर्नमेंट ने आते ही कह दिया इन्हें कि टेम्परेरी आपको हेल्थ केयर फैसिलिटीज दी जाएंगी, आप काम भी कर सकते हैं। मान लो दो चार पांच महीने आपको यहाँ रहना पड़े तो आपको लीगली काम करने की परमिशंस दी जाएंगी। पब्लिक ट्रांसपोर्ट आपके लिए फ्री है, आप बॉर्डर में एंटर होइए, उसके बाद बसेस ट्रेन में आपको पैसा देने की जरूरत नहीं है। और जो भी स्लोवाकियन व्यक्ति अपने घर में यूक्रेनियन रेफ्यूजी को शरण देता है तो उसे स्लोवाकिया की सरकार 200 यूरो प्रति माह देगी और 100 यूरो बच्चों के लिए देगी। तो इसका मतलब है कि स्लोवाकिया ने अपने दिल और दरवाजे दोनों खोल दिए हैं, पड़ोसी हो तो ऐसा। अब वैसे स्लोवाकिया की आर्मी कोई बहुत बड़ी नहीं है, लेकिन फिर भी ये थोड़ी बहुत मदद जो कर पा रहे हैं आर्टिलरी, एम्यूनेशन और फ्यूल भेजकर, वो भी ये कर रहे हैं। और स्लोवाकिया nato का सदस्य है, इसलिए ऑफकोर्स nato के जो भी यहाँ पर यूनिट्स हैं वो तैनात किए जा सकते हैं। तो आने वाले कुछ दिनों में nato सोल्जर्स डेफिनेटली पोलैंड और स्लोवाकिया दोनों के बॉर्डर पर तैनात होते हुए आपको नजर आएंगे। जहां तक ukraine के शरणार्थियों की बात है, आपको मैं एक इंटरेस्टिंग फैक्ट बताता हूं। ukraine का सबसे लंबा बॉर्डर शेयर होता है russia के साथ, फिर उसके बाद बेलारूस से काफी लंबा बॉर्डर है, लेकिन ये दोनों देश तो इनके ऊपर हमला कर रहे हैं मिलकर। बेलारूस ने ऑफिशियली नहीं, लेकिन हाँ अनऑफिशियली वो भी शामिल है इस हमले में। तो बचे देश कौन से जहां पर ये लोग जा सकते हैं? एक तो पोलैंड, स्लोवाकिया, हंगरी और रोमानिया। मोल्डोवा जो है ये भी एक प्रकार का रशियन पपेट स्टेट है, यहाँ की सरकार पूरी तरह से russia को फेवर करती है। तो उस यूक्रेनियन लोगों के पास जाने के लिए केवल ये तीन चार देश ही बचते हैं, बाकी जो चार तीन देश हैं बेलारूस, मोल्डोवा, russia, इनमें तो ऑफकोर्स ये जा ही नहीं सकते। तो अभी तक हजारों की संख्या में यूक्रेनियंस बॉर्डर पार कर चुके हैं और कई लंबी कतारें लगी हुई है बॉर्डर पर। शरणार्थियों को लेकर एक इंपॉर्टेंट अपडेट ये है कि ukraine की सरकार ने कहा है कि 18 से 60 साल की उम्र का कोई भी आदमी बॉर्डर क्रॉस नहीं करेगा, they have to stay back, वो वापस यहीं रहेंगे और उन्हें लड़ना होगा अगर आवश्यकता पड़ी तो। केवल महिलाएं, बच्चे, बूढ़े, इन्हें बॉर्डर पार करके दूसरे देशों में जाने की अनुमति दी जा रही है एज ऑफ टुडे 27 फरवरी। कई यूक्रेनियंस इन चार पड़ोसी देशों के अलावा भी बहुत जगह जाना प्रेफर कर सकते हैं। तो ऐसे में दुनिया के ये ग्रीन कलर के जो कंट्रीज आपको नजर आ रहे हैं, they give Visa on arrival to Ukrainians. आप हैरान हो जाएंगे कि भारत भी यूक्रेनियंस को वीज़ा ऑन अराइवल देता है, लेकिन यूके और यूएसए नहीं देते हैं। तो बड़ी बड़ी इनसे बातें करवा लो, लेकिन आज अगर कोई यूक्रेनियन शरणार्थी अपनी जान बचाने के लिए लंदन जाना चाहता है, अपने किसी रिश्तेदार के घर पर जाकर कुछ महीने रहना चाहता है, तो वो नहीं रह सकता। भारत आ सकता है वो, क्योंकि हम उन्हें वीज़ा ऑन अराइवल देते हैं, नो क्वेश्चन आस्क्ड, आप आइए यहाँ पर, आपको एयरपोर्ट से लैंड होते ही हम वीज़ा दे देंगे। लेकिन यूके और यूएस में ऐसा कोई स्कोप नहीं है। यूक्रेनियन क्राइसिस पर वैसे आज european union के फॉरेन मिनिस्टर्स की एक मीटिंग भी होने वाली है, जिसमें वो russia के खिलाफ कुछ इंपॉर्टेंट मेजर्स या फिर यूक्रेनियन लोगों को कैसे मदद करें ये भी डिसाइड कर सकते हैं। उधर स्पोर्ट्स में बहुत सारे रिस्ट्रिक्शंस आ गए russia पर। कई देशों ने मना कर दिया है कि हम russia के खिलाफ मैचेस नहीं खेलेंगे। russia में सेंट पीटर्सबर्ग में कुछ मैचेस ऑर्गेनाइज होने वाले थे, वो कैंसिल कर दिए गए हैं। मैनचेस्टर यूनाइटेड जैसे बड़े बड़े क्लब्स ने रशियन स्पॉन्सर्स को हटा दिया है, उनके साथ डील्स कैंसिल कर दी हैं। तो ब्रिटेन, russia की कंपनीज को नुकसान तो हो रहा है। तो देखिए, EU के देश अब फाइनली अपनी निद्रा से जागकर काफी कुछ कर रहे हैं, लेकिन european union से रिसेंटली बाहर हुआ ब्रिटेन अभी तक कुछ कॉन्क्रीट स्टेप नहीं उठा पा रहा है। हालांकि उसने कहा है कि हम हथियार सप्लाई कर देंगे ukraine को, लेकिन हम अपनी सेनाएं नहीं भेजेंगे। एज nato भी, यूके का कहना है कि nato के सदस्य होने के नाते भी हम यही चाहते हैं कि हमारी सेनाएं, nato की सेनाएं ukraine के युद्ध में शामिल ना हो। और ब्रिटेन के पास सबसे शक्तिशाली मिलिट्री है पूरे यूरोप में, ये भी मैं आपको बता दूं, it has the strongest military, it's a nuclear power, लेकिन ये इस लड़ाई में बिल्कुल भी इन्वॉल्व नहीं होना चाहता। हालांकि ब्रिटेन में भी कई सारे रशियन बिलियनर्स पर प्रेशर बढ़ रहा है। तो कल चेल्सी के जो ओनर हैं रोमन अब्रामोविच, इन्होंने कहा कि मैं चेल्सी की जो मैनेजमेंट है, स्टीवर्डशिप जो है, वो एक चैरिटी फाउंडेशन को दे रहा हूं और मैं उसके मैनेजमेंट से पीछे हट रहा हूं। तो डेफिनेटली इन पर दबाव बनाया जा रहा है। तो russia के जो बिलियनर्स हैं या फिर russia एज अ कंट्री, उसे फाइनली लोग अकाउंटेबल होल्ड कर रहे हैं, उसके ऊपर फाइनेंशियल रिस्ट्रिक्शंस लगाए जा रहे हैं, दुनिया जो उन पर रिस्ट्रिक्शन लगा रही है। लेकिन ये बात बहुत ही अचंभे वाली है कि जब यूनाइटेड स्टेट्स ने इस तरह के आक्रमण किए थे इराक पर, अफगानिस्तान पर, लिबिया में, सीरिया में, तो इन पर कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं लगाए गए थे। सो अल्टीमेटली ये सवाल यही आता है कि क्या यूएस अपने देश में इस तरह की फ्री राइट्स या फ्री स्पीच की आ, को सपोर्ट करता है। इनफैक्ट यूएस ने तो अपने देश में कानून बना रखा है जिसको कहते हैं हाग इन्वेजन एक्ट। ये बहुत ही इंटरेस्टिंग कानून है, आप इसके बारे में डिटेल जानना चाहते हैं तो कमेंट में ज़रूर मेंशन कीजिएगा। अगर आपको ये lecture अच्छा लगा तो इसे लाइक ज़रूर करें, शेयर कर दीजिए, कमेंट करके अपना फीडबैक बता सकते हैं। Telegram Channel, यहाँ से आप पीडीएफ्स डाउनलोड कर सकते हैं। UPSC की तैयारी करना चाहते हैं तो देश के बेस्ट एजुकेटर्स Unacademy पर लाइव पढ़ाते हैं। इनसे पढ़ने के लिए आप प्लस या आइकॉनिक सब्सक्रिप्शंस में से कोई भी एक यूज़ कर सकते हैं। MAHIPAL कोड का इस्तेमाल करोगे तो टेन परसेंट डिस्काउंट भी मिलेगा। ऑप्शनल कोर्सेज भी अवेलेबल हैं। मेरा Modern History का कोर्स अभी ऑनगोइंग है, it has just started, you can join this full course. आठ से दस बजे सुबह इसमें लाइव क्लासेस होती हैं। इसका लिंक नीचे कमेंट, पिन कमेंट और डिस्क्रिप्शन दोनों में मिल जाएगा। जो हमारा न्यू कॉम्बो ऑफर है उसमें आपको 25% डिस्काउंट मिलेगा combo subscription that is GS plus optional में। नए बैचेस दो मार्च से स्टार्ट हो रहे हैं, you can join these. कोई भी डिफिकल्टी है बैच से रिलेटेड, कोड, कोर्स, इनके लिए ये फोन नंबर आपका उपलब्ध है स्क्रीन पर जो दिख रहा है, you can call on this. Iconic subscription के बेनिफिट्स आप यहाँ देख सकते हैं। वन ऑन वन आपको मेंटरिंग मिलेगी, ईएमआई ऑप्शन पर सारे कोर्सेज आप अवेल कर सकते हैं। हमारी टेस्ट सीरीज है, उसका फायदा जरूर उठाइए। Thank you very much, have a great day.